कि आप Social Media से किस तरह से अर्न कर सकते हैं। अर्निंग करना तो हर इंसान का ख्वाब है और हम Social Media पर टाइम भी लगा रहे होते हैं, डिफरेंट ऐप्स भी यूज़ कर रहे होते हैं, तो उन ऐप्स पे जो टाइम हम लगा रहे हैं उसको यूटिलाइज करते हुए हम अर्न किस तरह से कर सकते हैं, हम अपनी प्रोडक्ट्स को सेल किस तरह से कर सकते हैं, ऑनलाइन किस तरह से अर्निंग कर सकते हैं, इस पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है AhmedManzoor, social media expert and technologist. Sir, welcome to the show.
Thank you very much ma'am.
कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह मैम, आप बताइए ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, I am good. हम Social Media की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले ये बता दें कि Social Media ओवरऑल कैसा प्लेटफॉर्म है, जो हमारे पास इतने ज़्यादा प्लेटफॉर्म्स जो हैं उसमें, uh, तो इसको हम यूटिलाइज करते हुए किस तरह से अर्निंग कर सकते हैं।
देखें, इसके लिए ना सबसे मज़े की बात तो ये है कि दुनिया ना अब ग्लोबल हो चुकी हुई है। पहले ये था सिलसिला कि नहीं जी हम सिर्फ पाकिस्तान में काम करें और सारा सिलसिला, अब कंपनीज भी ग्लोबल हो चुकी हुई हैं।
हम्म,
यानी आपने अगर कोई कॉन्फ्रेंस भी अटेंड करनी है तो आप ऑनलाइन जाके कर सकते हैं।
बिल्कुल।
तो इसका मतलब लर्निंग के मौके बढ़ चुके हैं। इसी तरह उसी तरह अर्निंग के भी मौके बढ़ चुके हैं, बिकॉज यूनिवर्सल चीज़ हो चुकी हुई है और हर जगह आप यहाँ पे बैठ के पाकिस्तान में बाहर सर्विसेज भी पढ़ा सक, दे सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा।
जैसे आप आज जूम के ऊपर पढ़ाते हैं या ऑनलाइन स्काइप पे पढ़ाते हैं या किसी और भी टूल को यूज़ करते हुए आप पढ़ा रहे होते हैं, तो इसी तरह आप ऑनलाइन भी पढ़ा भी सकते हैं।
हम्म,
तो ये एक टॉपिक आपको, यानी सिर्फ एक चीज़ आपको बताई है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसी तरह आप पूरे पूरे स्टोर्स बना सकते हैं आप, और बेतहाशा काम है, यानी Facebook हो गया या लिंक्डइन हो गया, उसके ऊपर आप बेतहाशा सर्विसेज दे सकते हैं, कंसल्टेंसी सर्विसेज दे सकते हैं आप।
हम्म, बिल्कुल। अहमद साहब, ये भी है ना कि जैसे हमारे बाहर के मुसल में जो मुसलमान रहते हैं, ओवरऑल तो सारी चीज़ें हम प्रोडक्ट्स भी सेल कर रहे हैं और बाकी सारी चीज़ें, उनमें स्पेसिफिक पेरेंट्स को ये होता है कि हमने कुरान पाक की तालीम देनी है, तो ये उनके लिए बहुत आसानी हो गई है Social Media के थ्रू कि यहाँ से बैठकर एक जो मुअल्लिम है वो बैठकर उसका अर्निंग का सोर्स भी हो गया और वहाँ बैठे जो पेरेंट्स हैं उनकी मुश्किल भी हल हो गई कि हमने अपने बच्चे को जो है वो दीनी तालीम देनी है, कुरान पाक सिखाना है।
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म,
तो ये बहुत एक बेनिफिशियल चीज़ है कि अर्निंग भी हो रही है और साथ साथ लोगों की नीड्स और रिक्वायरमेंट्स भी पूरी हो रही हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है मैम, बिल्कुल ऐसा ही है। यानी आप खुद सोचें ना, अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गया, आपने चैट जीपीटी यूज़ किया होगा, तो अब आप उसे हिसाब लगाएं, पहले जो कंटेंट राइटर था वो एक ब्लॉग बनाने में या एक पूरी चीज़ लिखने में कितना टाइम लगाता था, अब वो दस पंद्रह लिख सकता उतनी देर के अंदर ही।
हम्म, बिल्कुल।
तो इसी तरह अगर सपोज कर लें आप एआई को यूज़ करते हुए कोई असाइनमेंट्स पूरी करनी शुरू कर दें अपनी, वो तो हमारे यहाँ थोड़ा सा ज़रा सी कोई बात होती है तो बैन करने पे आ जाते हैं फ़ौरन चीज़ें, ठीक है। तो अगर हम उसी को यूज़ करते हुए सपोज करें अपना पूरा एग्जामिनेशन सिस्टम चेंज कर दें तो वो भी हो सकता है।
बिल्कुल।
तो उसके अलावा और बेतहाशा चीज़ें, यानी आप जिनको वही अभी हमने बात की, ऑनलाइन स्टोर बना सकते हैं, आप ऑनलाइन पढ़ा सकते हैं, ऑनलाइन कुरान पढ़ाया जा सकता है, और उसके बेतहाशा चीज़ें हैं।
हम्म, बिल्कुल।
यानी आप अभी तो अब वो लिमिट लिमिट ख़त्म हो गई है दरअसल चीज़ों की।
लिमिट ख़त्म हो गई और आगे फ्यूचर भी उसका देखें, फ्यूचर में क्या क्या नई नई चीज़ें जो हैं, एडवांसमेंट आती है, टेक्नोलॉजी कितनी वास्ट हो चुकी हुई है। अच्छा, अगर हम यूट्यूब चैनल बना रहे हैं फॉर एग्जांपल, अगर मैं चाह रही हूँ कि मैं अपना यूट्यूब जो है चैनल बनाऊँ और उसको उसके ऊपर अपना जो भी कंटेंट है वो डालूँ, तो उसमें मुझे अपना YouTube का जो मेरा चैनल है उसको मैं मोनेटाइज किस तरह से कर सकूँगी?
हम्म देखें, YouTube is under Google, ठीक है।
हम्म
गूगल के अंदर एक चीज़ होती है दैट इज कॉल्ड एडसेंस, उसके अंदर बेसिकली जाके आपको चीज़ें कनेक्ट करनी पड़ती हैं। तो जब आप चीज़ें कनेक्ट कर लेते हैं तो वो आपको पैसे उसी जैसे जैसे डिफरेंट स्टोर, जैसे अमेजोन के ऊपर अगर आप जाके कोई चीज़ करते हैं, राइट, तो वहां पे आप अपना कोई भी ऑनलाइन अकाउंट दे सकते हैं।
हम्म
ऐसे जैसे आजकल बहुत सारे बैंक आपको डॉलर की वो देते हैं कि वो डॉलर आप उसके अंदर डायरेक्ट ट्रांजैक्ट कर सकते हैं।
हम्म
तो इसी तरह गूगल के को, कोई भी अकाउंट, जैसे यूट्यूब गूगल से चलता, वो गूगल की प्रोडक्ट है, तो गूगल के तमाम अकाउंट्स को अगर आप आपस में ज्वाइन कर लें, गूगल पे है और बेतहाशा तरीके हैं, फिर उसके साथ आप उनको आगे की तरफ लेके जा सकते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा, कंसिस्टेंसी भी मैटर कर रही होती है ना इस चीज़ में।
जी हाँ,
आवाम कुछ लोग चाह रहे होते हैं कि बस हमने अब कंटेंट डाल दिया है, एक रात में कर दिया या एक वीक लगा दिया, तो हम कहते थे यार हमने इतना टाइम लगा दिया है, अभी तक कुछ आ क्यों नहीं रहा है, या हमारी व्यूअरशिप इतनी कम क्यों है, ये भी हो रहा होता है।
एक रात में कर लें सारा कुछ। अच्छा, इसकी इसकी ना एक छोटी सी मिसाल मैं दे देता हूँ। एक्चुअली मैं कई दफ़ा कहता होता हूँ अपने सेशंस के दौरान भी कि आप ब्रश डेली क्यों करते हैं, दस पंद्रह घंटे इकट्ठे लगा के क्यों नहीं कर लेते?
एक ही बार काम खत्म हो जाए।
ठीक है, एक दफ़ा ही करके तो ख़त्म करें, लेकिन आपको डेली करने पड़ते हैं जाके।
हम्म
इसी तरह अगर आप फिटनेस की बात करें तो आप डेली क्यों जिम जाते हैं, क्यों आप एक ही दफ़ा में जाके सब कुछ नहीं कर लेते?
हम्म
तो आप जब डेली जाते थे तो वो थोड़ा थोड़ा करके चीज़ें आगे बढ़ रही होती हैं। ये जो कॉन्सेप्ट एक बना दिया हुआ ना ओवरनाइट वाली चीज़, अगर आप साइकोलॉजिस्ट से बात करें तो ओवरनाइट सक्सेस का मतलब होता है आठ साल की मेहनत, उसके बाद उसको आप कह सकते हैं अच्छा जी आपने ओवरनाइट सक्सेस अचीव की है।
हम्म
तो ये कुछ ऐसा शॉर्टकट वगैरह कुछ नहीं है दुनिया के अंदर, आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। और अगर हम देखें भी तो जितनी अगर कोई ऐसा ओवरनाइट सक्सेस किसी को मिल भी जाती है, अगर हम इंस्टाग्राम की बात करें तो हमारे सामने बहुत सारी एग्जांपल्स हैं जो रातों रात अपनी कुछ ऐसी वीडियोस की वजह से जो है मशहूर हो जाती है, लेकिन फिर वो कहीं ना कहीं गुमनाम भी हो जाती हैं।
हम्म
वो चर्चा एक दफ़ा जाता तो है, एक दफ़ा आप पीक पे जाते हैं और फिर पीक से उसके बाद आप गायब भी हो जाते हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म बिल्कुल ऐसे ही।
बहुत बार ऐसा होता है और कुछ लोग ही हैं जो उसको मेंटेन कर पा रहे होते हैं ना।
हम्म बिल्कुल ऐसे ही।
लेकिन हर इंसान की ज़िंदगी में ऐसा नहीं होना कि उसने रातों रात जो है वायरल हो जाना है और उसको कंसिस्टेंसी के साथ अपने कंटेंट को जो भी उसने क्रिएट किया है उस पर फोकस करते हुए सब्र तहम्मुल के साथ जो है अपना उस पर काम करना है, और फिर जब आप मेहनत कर रहे होते हैं तो फल आपको मिल रहा होता है।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही।
अच्छा, बहुत से लोग ये पूछते हैं, जितने भी यूट्यूबर्स हैं उनसे ये कॉमन क्वेश्चन किया जा रहा होता है कि हम कितनी अमाउंट जो है यूट्यूब से अर्न कर सकते हैं। तो अगर आप कोई स्पेसिफिक ऐसे जनरल सा कोई आइडिया बता दें हमारे नाजरीन को, जो चाह रहे हो कि जो है हम उनको भी एक मोटिवेशन मिल जाए कि हम यूट्यूब चैनल क्रिएट कर लेते हैं और फिर हम अगर एक स्पेसिफिक डेज उस पर लगा के कंसिस्टेंसी के साथ चलेंगे तो हमें इतनी हद तक जो है हम अर्न कर सकते हैं।
देखें, इसमें जो है ना वो झूठा ख्वाब नहीं दिखाना चाहिए कभी किसी को। ये डिपेंड करता है कि जी आप उस पर कितनी मेहनत कर रहे हैं।
हम्म, मेहनत करते हैं।
यानी बहुत सारे लोग हैं जो फाइव थाउजेंड डॉलर्स पर मंथ भी कमाते हैं, कुछ डॉलर फाइव थाउजेंड डॉलर वीक भी कमाते हैं, कुछ ऐसे लोग भी हैं। लेकिन ये डिपेंड कर रही होती हैं चीज़ें, ये आपके कंटेंट पे क्या लोग आपको देखना चाह रहे हैं।
हम्म
अब जैसे अगर मैं मिसाल दूं, बहुत सारे गेमिंग चैनल्स हैं, ठीक है, या और बेतहाशा इस तरह के वीडियोस आप देखते हैं, चैनल बहुत बढ़ चुके हैं।
हम्म।
हमारे यहाँ बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं माशाल्लाह जो बहुत अच्छा, जैसे उमर सलीम भाई हैं माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और बेतहाशा लोग हैं, इस्माइल ब्लॉगर भाई हैं, ठीक है, ये ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
बहुत अच्छा अर्न कर रहे हैं। हम्म।
इनका कंटेंट आप देखें तो आपको आप एंजॉय करते हैं एक्चुअल में उस कंटेंट, सीख भी रहे होते हैं।
अब एंजॉय भी कर रहे होते हैं और बहुत सारी चीज़ें सीख भी रहे होते हैं। कुछ कंटेंट ऐसे होता है कि जी हमने ये कर लिया, व्लॉगिंग वगैरह तो हो गई है, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन एक ऐसा कंटेंट जिसमें जिसको आप देख के एंजॉय भी कर रहे हैं, आप उससे चीज़ें सीख भी रहे हैं, तो वो बहुत ज़्यादा एक अच्छी चीज़ हो जाती है।
हाँ जी जी हाँ, लर्निंग भी हो रही है एक्चुअली।
और बहुत बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ कंटेंट क्रिएटर ऐसे इतने माशाअल्लाह अच्छा काम कर रहे हैं कि वो कॉमेडी के थ्रू जो है वो पूरा बच्चों को भी इंगेज कर रहे होते हैं।
जी
मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा बच्चे शौक से देख रहे होते हैं कि इनका कंटेंट बहुत अच्छा है और वो देखते देखते एट the end उनको मैसेज भी मिल रहा होता है।
जी
तो वो एक बहुत अच्छी चीज़ है कि आप अपने कंटेंट के थ्रू अर्न तो कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो है सोसाइटी के लिए भी कुछ ना कुछ आप काम जो है वो कर रहे हैं।
जी
अच्छा, अगर हम इंस्टाग्राम की बात करते हैं, उसमें आ, हम जो है ज़ाहिर सी बात है कंटेंट क्रिएट करना है और उसकी थोड़ा सा टाइम टेकिंग है इंस्टा पे आपको अर्निंग करना, तो उसमें अपने अगर कोई प्रोडक्ट सेल करना चाह रहा है, कोई ब्रांड हम बना रहे हैं, तो फिर उसको किस तरह से हम लेकर चलें?
जी मैम। हम्म अच्छा, जैसे अभी थोड़ी देर पहले बात की थी ना, अब हम ग्लोबल हो चुके हैं मैम, तो ग्लोबल आपको अपनी ब्रांडिंग करनी is one of the most important part.
हम्म।
आपको पर्सनल ब्रांडिंग का पता होना चाहिए, यानी दुनिया आपको जब तक आप लोगों को बताएंगे नहीं ना, देखें पहले एक दौर हुआ करता था जी आपने किया, आपने बॉस को काम दिखाया, बॉस खुश हो गया।
हम्म। हम्म।
अब आपको दुनिया को दिखाना पड़ता मैंने ये वाला काम किया, ये प्रोजेक्ट मेरा है, ये चीज ऐसी है। जब तक आप उसका, और प्लेटफॉर्म्स इतने ज्यादा हैं, लाइक आपको अगर सपोज करें आप एक पोस्ट Facebook पे कर रहे हैं, वो इंस्टाग्राम पे भी जा रही है, इंस्टाग्राम पे कर रहे हैं वो Facebook पे आ रही है।
बिल्कुल लिंक्ड हो गई हैं अब चीजें।
जी हाँ, सारी चीजें क्योंकि एक ही ओनर कंपनी है।
हम्म हम्म।
इसी तरह जो फिर वही चीज आप लिंक्डइन पे भी कर रहे हैं, तो आपको अपना ब्रांड बनाना पड़ता है असल में। यानी आज हम जिन व्लॉगर्स के, जिन यूट्यूबर्स के, जिन और बेतहाशा लोगों के नाम सुनते हैं, उन्होंने पहले अपनी वो पिछले दस दस पंद्रह पंद्रह साल से यही काम कर रहे हैं असल में।
दस दस एग्जैक्टली,
उसके अलावा उन्होंने और कुछ किया ही नहीं है। तो उसी के ऊपर आप देख लें, अगर आप अपने वही जैसे नॉर्मली आपने सुना होगा कि जैसे कहते हैं ना कि चैप्टर वन को किसी के चैप्टर फोर्टी सेवन से मिलाने की कोशिश करेंगे ना तो वो नहीं होने लगा, <laughs> ठीक है ना।
वो नहीं होगा बिल्कुल।
तो मेरा ख्याल है वही आप वाली बात की कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, और अपने आप को ब्रांड करें असल में, तो आप खुद ब खुद इंस्टा फिर फिर कोई भी Social Media प्लेटफॉर्म हो वहां पे आपको लोग देखेंगे।
हम्म। कोई भी Social Media, ठीक है। हम जैसे बात करें ना कि कंसिस्टेंसी भी होनी चाहिए और हम आहिस्ता आहिस्ता कर रहे होते हैं काम, उसको टाइम भी लगता है। जैसे आपने कहा कि अपना एक ब्रांड बनाएं, तो उसके लिए कौन कौन से स्टेप्स जो हैं उनको फॉलो करना चाहिए? अगर हमारे नाजरीन में से कोई इंस्टा पे आना चाह रहा है या अपने इंस्टा इंस्टा के थ्रू जो है वो चाह रहा है कि अपना कंटेंट भी दिखाए और अपना फॉर एग्जांपल उनका अपना ही एक क्लोथिंग ब्रांड है, तो फिर उसको प्रमोट किस तरह से किया जाए, उसके लिए पेज किस तरह से क्रिएट करें, वो सारे छोटे छोटे स्टेप्स आप शेयर कर दें नाजरीन के साथ ताकि उनको आइडिया हो जाए एक कि किस चीज़ कि कौन कौन से स्टेप्स को फॉलो करते हुए फिर हम जो है अपना काम बेहतर कर सकते हैं।
अच्छा, इसका एक बहुत ही सिंपल सा, यानी कि जैसे वो एक तो आपने लॉगिन बना लिया, यानी हम सारा दिन जो है ना रील्स देखते रहते हैं और सब चीज़ें करते रहते हैं, स्क्रॉलिंग करते रहते हैं कह लीजिए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, अब उसके अंदर अगर हमने अपनी सपोज करें किसी भी चीज़ को, उसकी सबसे पहले आप कोई बड़ी खूबसूरत सी जो है ना पिक्चर लें, और उसको आप डालना शुरू करें। सबसे पहले यानी आप अपनी एक वीडियो डाल सकते हैं।
हम्म।
हमारे यहाँ एक तो नॉर्मली ये भी एक इशू है कि लोगों में इतना कॉन्फिडेंस या वो नहीं होता, वो कैमरा फियर बहुत ज़्यादा होते हैं।
बिल्कुल।
चलें, आप अगर कैमरे के सामने नहीं आना चाहते या नहीं आना चाहती तो आप वॉइस ओवर बना सकते हैं। वॉइस ओवर के साथ आजकल बहुत आसान हो गया एनिमेटेड वीडियोस बनाना।
बिल्कुल। हम्म।
बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जो आपको एनिमेटेड वीडियोस बना के दे देते हैं। चलें, वो भी अगर सपोज करें आप नहीं करना चाहते तो अब इंस्टाग्राम की अगर स्पेसिफिकली बात करें तो उसमें बहुत सारी ऐसे टूल्स आते हैं जो डिफरेंट पिक्चर्स को इकट्ठा करके आपको एक रील्स ही बना के दे देता है।
बिल्कुल, बिल्कुल ऐसा ही है।
तो आप उसके थ्रू अपने आप को शुरू में ब्रांड करें, आप अपने आप को बताना यानी लोगों को बताना शुरू करें कि मेरे पास ये वाली प्रोडक्ट्स पड़ी हुई हैं। जब तक आप बताएंगे नहीं, जैसे मैंने भी थोड़ी देर पहले कहा, लोगों को पता ही नहीं चलेगा कि आप कर क्या रहे हैं और उस चीज की स्पेशलाइजेशन, स्पेशलाइज चीज क्या है।
हम्म।
जैसे क्लोथिंग का ब्रांड है, लोग आपसे देखें सबसे पहला प्रॉब्लम पता क्या होता है, वो ये होता है लोगों को यही नहीं पता होता कि हम क्या डिफरेंट दे रहे हैं।
हम्म।
यानी अगर एक चीज एक ब्रांड बेच रहा है तो आपके पास ही लोग क्यों आए, उनको वो क्यों ही नहीं मिल रहा होता असल में, यानी व्हाट्स डिफरेंट, यानी आप में एक चीज डिफरेंट है, एक चीज मुझ में डिफरेंट है, क्या डिफरेंस है एक्चुअली।
बिल्कुल। अच्छा, जैसे आपने वॉइस ओवर्स की बात की है ना, तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। वो लोग जो कैमरा शाय हैं और बाज़ औक़ात लोग ऐसे होते हैं कि वो कैमरा को तो फेस नहीं कर पा रहे होते, लेकिन उनकी वॉइस क्वालिटी बहुत ही जो ज़बरदस्ती होती है, तो वो उसको यूज़ कर सकते हैं।
हम्म हम्म
और वो लोग जिनको ये लगता है, बज़ाहिर हर इंसान को ये लग रहा होता है कि मेरी आवाज़ इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो जिन लोगों को ये लगता है तो आज तो, आजकल तो हमारे पास ऐसे इफेक्ट्स भी हैं जिनको यूज़ करते हुए हम अपनी आ, जो आवाज़ है उसमें स्मूथनेस ला सकते हैं, उसके थ्रू वॉइस ओवर करके और वो सारी चीज़ें करके।
जी हाँ। हम्म
तो अब तो हमारे पास कितनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि हर इंसान अगर उसके पास एक फॉर एग्जांपल कॉन्फिडेंस नहीं है या फैमिली परमिशन नहीं है स्पेसिफिकली गर्ल्स को, तो वो भी कुछ ना कुछ करके जो है अर्निंग कर सकती हैं। और बहुत से ऐसे हमने जो है इंस्टाग्राम के अकाउंट्स भी देखे हैं, बहुत से ऐसे पॉपुलर पेजेस भी हैं जिसमें लड़कियां हिडन फेस के साथ जो भी उनकी ड्रेसिंग है उसको वो डाल रही होती हैं और वो सारी चीज़ें, तो उसके थ्रू प्रमोशन भी हो रही है, आपको आप भी रिलैक्स हैं और अर्निंग भी हो रही है।
हम्म जी बिल्कुल बिल्कुल
अच्छा, अगर हम टिकटॉक की बात करें तो टिकटॉक लाइव आजकल बहुत चल रहा है, उस पर क्या कहेंगे आप, उसके थ्रू किस तरह से अर्निंग हो रही है?
जी। देखें वो भी सेम चीज है, लाइक जी जैसे हम फेसबुक लाइव चलाते हैं इसी तरह टिकटॉक भी एक उसी तरह का टूल है, नथिंग एल्स।
हम्म हम्म हम्म
जैसे पहले इंस्टा, अच्छा बाय द वे मजे की बात यह है, फेसबुक, इंस्टाग्राम ये चीजें रील्स बाद में लेके आए, सबसे पहले इसको जो इंट्रोड्यूस करवाया था टिकटॉक ने करवाया था।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है।
तो इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि अगर आप उसके अंदर कोई चीज नहीं कर पा रहे हैं तो मेरा ख्याल है कि उसके अंदर वही वीडियो कंटेंट बहुत ज्यादा है। अब आगे चल के वो, हाँ उसके अंदर हमारे यहाँ ज्यादातर एक वो जो मैं नॉर्मली वही सेशन में भी बात कर रहा होता हूँ, हमें तस्वीरें जो है ना वो उल्टी सीधी शक्लें बना के तस्वीरें लेने का बड़ा शौक है और उसके ऊपर इफेक्ट डालने का बहुत शौक है, ठीक है ना। तो वो उस काम से निकल के अगर हम कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाना शुरू कर दें, जैसे टिकटॉक पे एक बहुत बड़ा, अभी मैंने थोड़ी देर पहले नाम लिया, इस्माइल ब्लॉगर जो हैं, उनके, उनका, उनका कंटेंट बहुत अच्छा होता है।
हम्म। हम्म।
आप उस पर शॉर्ट्स डाल सकते हैं छोटे छोटे, जो अगर आपने कोई यूट्यूब वीडियो बनाई है तो शॉर्ट्स डाल लें आप उसके ऊपर।
शॉर्ट्स डाल लें।
तो बेसिकली सब प्लेटफॉर्म को अगर आप इकट्ठा यूज करना शुरू करें, जी
हाँ, और साथ ही अपना लिंक दे दें तो लोग जो इंटरेस्टिंग होंगे उसमें तो आपके लिंक पे जाके ज़रूर क्लिक करेंगे और फिर वो यूट्यूब पे भी आपकी जो है व्यूअरशिप बढ़ जाएगी और टिकटॉक पे तो आपकी ऑलरेडी आप हैं तो वो भी मिल रहा होगा।
जी जी
अच्छा, व्यूअरशिप का लोगों को मसला हो रहा होता है कि हम इतने साल से लगे हुए हैं, हमारे व्यूअर्स नहीं बढ़ रहे हैं, आ, कोई ऐसे टूल्स बता दें जिनके थ्रू जो है हमारी व्यूअरशिप बढ़ सके।
व्यूअरशिप बढ़ती है बेसिकली इसको कहें आपके कंटेंट की बेस पे, यानी देखें आपको एक नीश पकड़नी पड़ती है कि जी मेरे, मेरे कंटेंट में ये डिफरेंट है उन लोगों से।
हम्म।
यानी मैं अगर ऐसे बात करूं कि जी मैं I am a technologist, तो मैं अगर किसी नई टेक्नोलॉजी की बात नहीं करूंगा, मैं दुनिया को सपोज करें आजकल लोगों ने नाम नहीं सुना होगा वाईफाई सेवन का, मैं अगर सपोज करूं उस पर बात आज करना शुरू करूं, आना उसने भी दो साल बाद है, तो लोग मुझे सुनना शुरू कर देंगे, लोगों को उसमें इंटरेस्ट हो जाएगा।
हम्म।
इसी तरह और बेतहाशा चीजें, जैसे आपने अगर सपोज करें आजकल आप एआई का कोई टूल पकड़ लें, मिसाल दे रहा हूं सिर्फ, और उसको सिखाना शुरू कर दें, लोग ऑटोमेटिकली आपकी तरफ आना शुरू हो जाएंगे। तो जो आपकी व्यूअरशिप बढ़ती है वो आपके कंटेंट की बेस पे बढ़ती है।
हम्म।
जैसे यहाँ पे एक यूट्यूबर है हमारे उमर सलीम भाई माशाल्लाह, तो वो कॉमेडी करते हैं, कॉमेडी कंटेंट, अभी आपसे बात हो रही थी इस पे कि कॉमेडी कंटेंट बनाते हैं। अब जब वो कॉमेडी कंटेंट बनाते हैं तो लोग उनको देखना चाहते हैं, वो बल्कि इंतजार करते हैं कि नेक्स्ट एपिसोड किस दिन आ रहा है।
हाँ जी। बिल्कुल, और उनके नीचे कमेंट सेक्शन में लोग कह रहे होते हैं कि बस नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर दें, वी आर वेटिंग, और हम फैमिली के साथ देख रहे हैं, मदर्स के साथ देख रहे हैं।
यानी इस
तो ये एक और जरिए अर्निंग के साथ साथ ये फैमिली को जोड़ने का भी बहुत अच्छा जरिया है।
जी
अगर आपके कंटेंट के थ्रू एक फैमिली जो है आपको भी देखकर इंजॉय करी है तो उनकी आपस की जो अंडरस्टैंडिंग है, जो कम्युनिकेशन है, करेक्टर्स पे बात हो रही होती है, ये भी बहुत ज़्यादा बेहतर हो रही होती है।
यानी देखें आजकल ना वो एक ड्रामा बहुत पॉपुलर हुआ हुआ है, तो उसके अंदर यानी हर बंदा उसको कैसे देख रहा है, कंटेंट है ना उसके अंदर, लोग इंटर रिलेट कर अपने आप को इंटर रिलेट कर पा रहे हैं उसके साथ कि ये एक मीडियोकर की फैमिली की बात हो रही है, तो हमें जी हम इसमें हम ये जैसे हमारी अपनी स्टोरी चल रही है, ठीक है, उससे कितने रिलेशंस बेहतर हो रहे होंगे, क्या चीजें हो रही होंगी।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे ही है। एग्जैक्टली। और हम ड्रामास के थ्रू भी बहुत पॉजिटिव चीज़ें ले रहे होते हैं और फिर जो ड्रामास के लिए भी पेजेस बने हुए होते हैं वो भी अट्रैक्ट कर होते हैं।
हम्म।
और अब तो ये भी हमारी आसानी हो गई है कि कोई भी एक पार्ट हम ड्रामा का छोटा सा क्लिप भी अपलोड कर दें किसी भी प्लेटफॉर्म पर, तो लोगों को जब मज़े का लगता है तो वो ड्रामा की जो व्यूअरशिप है वो भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। लोग Social Media प्लेटफॉर्म से जाके वापस टीवी पे आके भी वो चीज़ें देख रहे होते हैं। अच्छा, टाइटल किस तरह का होना चाहिए? फॉर एग्जांपल अगर हमने कोई वीडियो अपलोड करनी है और अगर हम इंस्टा पे अपलोड कर रहे हैं तो उसका टैग किस तरह से होना चाहिए, टाइटल किस तरह से हम चूज़ करें, थंबनेल किस तरह का हो कि लोग जो है उसको देख के अट्रैक्शन फील करें और फिर जाके उस चीज़ को देखें भी।
अच्छा, मैं पर्सनली मैं इसको ऐसे सोचता हूँ कि आपके टाइटल में कुछ मिस्ट्री होनी चाहिए।
हम्म।
That should be one word, two words. लेकिन जो थोड़ा सा एक्सप्लेन ये भी कर रहा हो कि इस वीडियो में उनको क्या देखने को मिलेगा। कुछ लोग ना मजमून लिख देते हैं, मजमून नहीं चाहिए होता, जस्ट वन लाइनर, आगे क्वेश्चन मार्क एंड आप अपने अपनी सपोज करें अगर चेहरा लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं, नहीं लगाना चाहते दैट्स अनदर पार्ट।
बिल्कुल
लेकिन आप उसको तो बेसिकली थोड़ी मिस्ट्री होनी चाहिए उसके अंदर, ताकि कोई बंदा इस पर क्लिक करे क्यों, आए क्यों इस वीडियो के अंदर।
जी,
क्योंकि अगर आप सब कुछ पहले बता देंगे तो मेरा नहीं ख्याल के जिस तरह एक आप इसको ऐसे, ऐसे मिसाल ले लें, जैसे मूवी का ट्रेलर आता ना पहले लोग, अगर तो आप ट्रेलर में सारा कुछ दिखा देंगे मूवी देखने लोग क्यों जाएंगे।
हाँ, हम्म,
तो जब हाँ, तो जब ट्रेलर के अंदर एक मिस्ट्री होती है ना कि अच्छा दिस इज, इसको सॉल्व करना है असल में, तो जाके लोग उसको वो देखते हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा अच्छा, टैग्स किस तरह से हम दें? मतलब अगर कोई टैग कर रहा है, फॉर एग्जांपल अगर हमने आर्मी पे आ, हमने कोई कंटेंट बनाया और या कोई चीज़ ऐसी है कि वो ट्रेंडिंग में जाने के लिए, ले जाने के लिए हम क्या करेंगे कि किस तरह के हम टैग्स लगाएं?
हम्म हम्म आजकल इस चीज को बहुत आसान कर दिया चैट जीपीटी ने।
हम्म
उसके ऊपर आप जाके सिर्फ इतना लिखें कि ये इसके ऊपर मेरी वीडियो है और ये मुझे बताओ कि इसके ऊपर कौन कौन से टैग्स मैं लगा सकता हूं which going to be trending आजकल जो चल रहा है, वो आपको बहुत सारे टैग्स बना के दे देगा।
हम्म,
This is the best way आजकल ये करने के लिए।
सही, और आसान भी है, मतलब आपको इतना दिमाग भी नहीं लगाना पड़ेगा।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
अच्छा, अपना कंटेंट अपलोड किस वक्त करना चाहिए? लाइक like, वैसे तो हम सारा दिन यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन मोर स्पेसिफिकली हम ये देख रहे होते हैं कि रात में बच्चों के हाथ में मोबाइल ज़्यादा होता है या यूथ के हाथ में जो है मोबाइल ज़्यादा होता है। जो जो भी जॉबियंस हैं वो सारा दिन थक हार के ये कह रहे होते हैं कि कुछ एंटरटेनिंग जो है हमें मिल जाए, मोबाइल यूज़ कर रहे होते हैं।
हम्म हम्म
तो रात का वक्त बेहतर है या हम सुबह में अपनी वीडियो को अपलोड करें ताकि वो थोड़ी सी आगे उसकी रीच होती जाए और रात तक जो है हमारे नाजरीन तक जो भी व्यूअरशिप जो भी व्यूअर्स हैं देख रहे हैं उस कंटेंट को आ, उन तक वो पहुंच जाए।
एक एनालिसिस, हम्म देखें, एक एनालिसिस सबसे मजे का ये है, जिस दिन भी करें उस दिन रात को दस बजे के करीब करें।
हम्म,
वो उस टाइम हर बंदे के हाथ में मोबाइल होता है, खाना शाना खा के फारग होकर बैठे होते हैं, नंबर वन।
बिल्कुल बिल्कुल,
नंबर टू, जो डेज बताए जाते हैं ना, वो बताया ये जाता है कि या तो आप वेडनेसडे को करें और फ्राइडे को करें, ठीक है। ये यानी कुछ इस तरीके से सीन थोड़ा सा वो करना पड़ता है कि फिर आपकी व्यूअरशिप किस तरह की है, आप कोई एजुकेशनल अगर सपोज करें चीज डाल रहे हैं, वो लोग वीकेंड पे नहीं देखेंगे, ठीक है, या अगर आप कोई बहुत लंबी वीडियो डाल रहे हैं वो लोग वीकेंड पे देखेंगे। तो इसलिए आपको कुछ ये डेज जो है ना, यानी नॉर्मली जो आपने जितने भी यूट्यूबर इस टाइम बड़े देखे होंगे ना, आप उनसे नंबर तो वन तो फॉलो उनको कर सकते हैं, उनको जाके देख सकते हैं वो किस किस दिन डाल रहे हैं। नॉर्मली जो होता है वो वेडनेसडे और फ्राइडे को डाल रहे होते हैं और रात को दस बजे के अराउंड, जैसे आपकी बहुत सारी पॉडकास्ट आ रही होती हैं, अब इनमें कोई कुछ ट्यूसडे और थर्सडे को भी डालते हैं।
हाँ, क्योंकि शुरू के दिन भी हमारा जो वीकेंड जो है ख़त्म होता है और न्यू वीक हमारा स्टार्ट हो रहा था, तो फिर वो थोड़ा सा बिजी होता है मंडे ट्यूसडे के जो डेज होते हैं।
जी हाँ, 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 बिल्कुल।
तो आपने बहुत अच्छा सा आइडिया दिया है कि जो भी नाज़रीन आप इस आइडिया को ज़रूर जो है फॉलो कीजिएगा कि आप जो है फ्राइडे की नाइट को डालें और दस बजे डालें, ताकि जो है आपकी व्यूअरशिप जो है वो बढ़ सके और आपका कंटेंट जो है वायरल भी हो सके। अच्छा, हम पेजेस की अगर बात करें, अगर हम इंस्टाग्राम पे कोई पेज क्रिएट करना चाह रहे हैं, Facebook पे क्रिएट करना चाह रहे हैं, तो फिर हम उसको किस तरह से क्रिएट करें, उसके लिए हम किन बातों का ख्याल रखें कि जो हमारा पेज है वो बेहतर तरीके से रन भी हो, उस तक लोग भी ज़्यादा आएँ और उसको जो है फॉलो भी करें।
हम्म। अगेन वही बात आ जाती है कि हमें उसको ब्रांड करना पड़ेगा।
हम्म।
आपने पेज आज बना लिया, पेज बनाना कोई मसला नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, अब आप उसको बना के उस पर दो दो साल पोस्ट ही कोई ना डालें, ठीक है, फिर तो फायदा कोई नहीं है। लेकिन अगर आपको उसको डेली देखना पड़ेगा, आपको उसको मैनेज करना पड़ेगा।
हम्म।
इसी तरह इसीलिए आजकल एक जॉब निकली है दैट इज कॉल्ड, जिनको हम पहले social media managers कहते थे, अब उनको कॉमेडी कम्युनिटी मैनेजर्स कहते हैं। तो वो कम्युनिटी मैनेजर्स यही काम कर रहे होते हैं, आपके पेजेस को इंगेज रख रहे होते हैं लोगों को उसके ऊपर। आपकी आपने कोई भी नई एक्टिविटी की है वहां पे पोस्ट डाल रहे होते हैं। इसी तरह और भी, जैसे भी आपने ड्रामास की बात की या और यूट्यूबर्स की बात, वो इसी तरह इंगेज रखने की कोशिश करते हैं। असल में जब आप इंगेज रखेंगे तो लोग उसको ज्यादा देखेंगे भी, ज्यादा फॉलो भी करेंगे, और फिर उसी से ज्यादा जब चीजें शेयर होंगी तो आपने कई दफा एक पोस्ट देखी होगी, this person follow you through some page, तो वो एक चीज आप बना सकते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, लोग देखते देखते आपके आईडी तक भी आ जाते हैं, स्पेशली आपके फॉलोअर्स भी इससे इंक्रीज हो रहे होते हैं।
जी हाँ।
अच्छा, अगर हम इस हवाले से बात करें कि कुछ लोग अपने जो पेजेस हैं उनको बूस्ट करवा लेते हैं, पेड प्रमोशन करवा लेते हैं, तो वो कितनी बेनिफिशियल है, उसमें कितना फ़ायदा है, क्या नुकसान है, ये भी बताइएगा।
हम्म। एक्चुअली एक होती है ऑर्गेनिक, जैसे ऑर्गेनिक फॉलोअरशिप होती है।
हम्म।
अब उसी तरह अगर आपने कुछ इस तरह की ली है तो कुछ अरसे के बाद ये ना हो कि वो ख़त्म होनी शुरू हो जाए। तो कोशिश ये करें कि ऑर्गेनिक लें, उससे फ़ायदा ये होता है कि जो लोग आपके पेज पे आए होते हैं ना, तो वो आपके साथ ही रहते हैं, वो आपका कंटेंट सुन रहे होते हैं।
हम्म।
इसमें टाइम लग जाता है। यानी ये वही बात हो गई ना कि एक बंदे ने नकली कोई चीज़ बना के मशहूरी करवा ली, उसके बाद वो चीज़ चली कोई नहीं। जैसे अभी आपने थोड़ी देर पहले बात की थी कि जी आ, कुछ लोग रातों रात वायरल हो जाते हैं, उसके बाद गुमनाम हो जाते हैं।
हम्म।
तो इसी तरह आपने ये काम कर तो लिया, लेकिन उसके बाद क्या होगा फिर, ठीक है ना।
हम्म, बिल्कुल ऐसे ही। एग्जैक्टली। अच्छा, हम ये भी चीज़ देख रहे हैं कि अब पहले जो था ना कि लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ कम मिलती थी, मॉडलिंग की फील्ड में देख लें या ड्रामास में चांसेस बहुत मुश्किल हो रहा होता था कि किस तरह से जो हम एक छोटा सा भी रोल लेने के लिए इतना टाइम लगता था, इतनी मेहनत लगती थी।
हम्म हम्म हम्म
और अब ये कितनी चीज़ आसान हो गई है ना कि हम शूट्स कर रहे हैं, अगर आपका फेस अच्छा है या आपकी वीडियो का कॉन्टेंट अच्छा है, आप जिस तरह की भी कॉन्टेंट बना रहे हैं, तो अब ड्रामा के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हो गई हैं कि लोगों को आसानी हो गई है इस काम में जो आगे बढ़ना चाह रहे होते हैं।
जी हाँ। हम्म
उसी तरह अगर हम मॉडलिंग की बात करें तो अच्छे फेसेस जो होते हैं उनको अच्छे अच्छे जो हैं शूट्स वो करवाने के लिए ऑफर्स भी आ रही होती हैं। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको पहले शुरू शुरू में कुछ भी नहीं मालूम होता, लेकिन उनके फेस के थ्रू और आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें सीखते सीखते जो है उनको एक पूरी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है और वो एक स्पेसिफिक प्रोफेशन में भी आ जाते हैं।
हम्म
साथ साथ अपना जो Social Media है उसको भी रन कर रहे होते हैं और उस तरफ से भी अर्निंग हो रही होती है, दूसरी तरफ से भी अर्निंग हो रही होती है।
जी हाँ।
तो ये कितना बेनिफिशियल है हमारे लिए।
देखें, मज़े की बात यह है ना कि अब आप वही जिस तरह मैंने थोड़ी देर पहले बात की, हम ग्लोबल हो चुके हैं।
हम्म।
आज आपको ज़रूरत नहीं है, यानी आज आप यहाँ बैठ के किसी भी अवार्ड सेरेमनी के अंदर अपना काम दे सकते हैं कि जी मैंने ये काम किया, मुझे भी ये अवार्ड दो। किसी भी कॉन्फ्रेंस के अंदर ज़रूरी नहीं है कि अब आपको उसके लिए किसी की बैक चाहिए।
हम्म हम्म
आप उनका ऑनलाइन फॉर्म में जाके फिल कर दें और आप अपने आप को समझते हैं तो अपने आप को वोटिंग के लिए आप इन कर सकते हैं।
हम्म
बेतहाशा, यानी मैं देखें, मैं एक ही बात सबको समझाने की कोशिश करता हूं हमेशा, अब हम ग्लोबल हो चुके हैं, ये लोकल वाली जो चीज़ है ना, इसको हमें छोड़ देना चाहिए कि जी अब हम सिर्फ जितने आप ग्लोबल होंगे, लोग जितने ज्यादा आपको जानेंगे, उतनी ज्यादा आपके पास अपॉर्चुनिटी होगी चीजों को तरक्की करने की और तमाम चीजों की।
हम्म अच्छा जी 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 आपने जैसे ग्लोबल की बात की है अभी, तो हमारे यहाँ तो इंटरनेट के मसाइल ही इतने हैं, तीन तीन दिन तक हमारा चार चार दिन तक इंटरनेट बंद हो जाता है।
जी हाँ
जितने ऑनलाइन सारिफीन हैं या जो वो लोग जो ऑनलाइन वर्किंग करें उनके लिए तो मसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं।
जी हाँ।
तो मार्केट किस तरह से मॉडिफाई करें इन चीज़ों को? इंटरनेट के हमारे इतने मसाइल, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारा कॉन्टेंट तो बहुत अच्छा है, वो ट्रेंडिंग में भी जा सकता था, लेकिन उस वक्त इंटरनेट के मसाइल आ गए हैं, तो फिर इसको किस तरह से हम लोग जो है देखें और इन मसाइल को कम करते हुए अपनी व्यूअरशिप और अपने जो कॉन्टेंट है उसको प्रमोट करें।
अच्छा, ये ना बड़ा इसको सवाल को ऐसा कह लें कि ये जी अब इसमें पॉलिसी मेकिंग आ जाती है, ठीक है।
हम्म
तो एज ए पॉलिसी मेकर अगर आपको मैं ये कहूँ कि नहीं जी हमारे यहाँ पॉलिसीज का कुछ इशू है, हमें उनके ऊपर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। हमें सिर्फ वो जो एक जिसको हम अगर सादा ज़ुबान में कहें ना, चापलूसी से निकल के हमें जो है ना काम करने की ज़रूरत है, इन चीज़ों के ऊपर बेहतरीन पॉलिसीज बनाने की ज़रूरत है ताकि हर बंदा इस चीज़ से एंटरटेन हो सके। एंटरटेन का मतलब यह है कि हर बंदे को वो फैसिलिटी मिल सके, रादर देन के आप जी आ, मुझे ये कहें कि अब जैसे अगर किसी ने ऑनलाइन क्लास भी लेनी है उसके लिए भी इंटरनेट ज़रूरी है।
हम्म
आज आप इंटरनेट के बगैर रह ही नहीं सकते, लेकिन अगर आप कुछ कुछ दिन ही इंटरनेट बंद कर दें सिर्फ किसी छोटे से बेनिफिट की वजह से, तो मेरा ख्याल है कि that is billions of dollars का जिनका जिसका आपको नुकसान हो जाता है इकोनॉमी के अंदर।
हम्म
तो वो जो एक ख्वाब देखा जाता है ना कि जी हमारे यहाँ पाकिस्तान के इकोनॉमी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी इस चीज़ के थ्रू, वो रुक जाती है।
बिल्कुल, वो रुक जाती है, बिल्कुल।
तो मेरा पर्सनल ख्याल ये है, मैं बल्कि आपके इसी प्रोग्राम की वजह से बाकी सबको भी ये कहूंगा कि पॉलिसीज को बेहतर कर लें please, that is far better than ये जो छोटे छोटे फायदों के पीछे सब पड़े हैं।
हाँ जी, और लोगों का बहुत ज़्यादा फिर नुकसान भी हो जाता है ना, मामलात ख़राब हो जाते हैं।
जी हाँ
बाज़ औक़ात सिर्फ अर्निंग इस तरह से नहीं होती, हम ऑनलाइन काम कर रहे होते हैं, हमने बाहर के मुल्क की, जिस आपने कहा कि अब हम दुनिया ग्लोबल विलेज बन गई है और हम यहाँ पे बैठ के बाहर के लोगों का काम कर रहे होते हैं, असाइनमेंट्स बना बना के पाकिस्तान में बैठ के वो हम यूके में ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं, उसको सबमिट करवा रहे होते हैं।
बिल्कुल। हम्म जी हाँ।
तो फिर अगर हमारी डेडलाइन है और डेडलाइन ख़त्म हो जाए हो जाए और जो है हम अपनी जो असाइनमेंट है उसको सबमिट ना करवा पाएँ, तो फिर हमारा भी नुकसान है और अगले इंसान का भी जो हमारे मुल्क से दूसरे मुल्क बैठा हुआ है।
मैम इसके अंदर ये भी सोचे ना कि हम अगर सपोज करें मैं यहाँ पे बैठ के यूके की यूनिवर्सिटी में बजाते खुद पढ़ रहा हूं, तो मैं एंड टाइम पे अगर वो नहीं करवा पाऊंगा अपनी असाइनमेंट सबमिट या कोई चीज नहीं कर पाऊंगा, तो नुकसान तो मेरा अपना भी नुकसान हो रहा है।
हम्म बिल्कुल नुकसान तो है, बहुत ज़्यादा है। गवर्नमेंट को भी इस चीज़ पर देखना चाहिए, इनिशिएटिव्स लेने चाहिए कि कोई और हल निकाल लिया जाए, आ, कोई और रास्ता निकाल लिया जाए और पॉलिसीज जो है उसको बेहतर कर लिया जाए।
हम्म
अच्छा, रिस्ट्रिक्शन कंटेंट भी होता है, बहुत से हमारे नाज़रीन जो है उनको आप ये बता दें कि किस तरह का कंटेंट क्रिएट करना चाहिए हमें और कोई ऐसा कंटेंट ना हो जिस पर रिस्ट्रिक्शंस हो सकें।
हम्म हम्म देखें, रिस्ट्रिक्शंस का मतलब ये होता है कि ऐसी कोई भी चीज़ जो किसी के लिए नुकसानदेह है।
हम्म
अब नुकसान दो तरह के होते हैं, एक होता है जिस्मानी नुकसान, एक होता है दिमागी नुकसान। तो आपको कोई भी जो कंटेंट जिसको आप कह लीजिए पेज बनाना है Social Media पे, जब आपने जाना है उसको किसी इंफॉर्मेशन दें लोगों को। जैसे सपोज करें आजकल एसएमएस के थ्रू बहुत सारे फ्रॉड्स होते हैं, आज कल सबको एक लिंक आता है, आप उसके ऊपर एक वीडियो अगर जिसे कहें पब्लिक सर्विस मैसेज वीडियो बना के डाल दें, तो इसका मतलब आप एक पॉजिटिव चीज मार्केट में लेके आ रहे हैं, रादर देन कि आपने जी एक वो, वो जिस तरह आजकल हमारे कुछ यूट्यूबर्स माशाल्लाह से हेलो करके तो आ जाते हैं, I don't know, ठीक है।
हम्म बिल्कुल मार्केट में लेकर आ रहे हैं।
The point again the point is कि जी उसके अंदर आप कुछ बेनिफिशियल लेके आ रहे हैं, तो जब आप उस पर बेनिफिट दे रहे होंगे लोगों को तो कोई रिस्ट्रिक्ट क्यों करेगा आपको।
हम्म
लेकिन जब कंटेंट ही उस किस्म का होगा तो जिसमें सपोज करें आप खुदा ना ख्वास्ता गालियां दे रहे हैं या और बेताशा, फिर उस पर रिस्ट्रिक्शंस भी लगेंगे उसी लेवल।
हाँ जी, और फिर वो बच्चे देख रहे होते हैं, फिर उनके जो जाहिर सी बात है बच्चे वही करते हैं जो देख रहे होते हैं।
जी हाँ, जी हाँ,
अगर अच्छा कंटेंट बच्चों को मिल रहा है, कोई पॉजिटिव चीज़ें वो देख रहे हैं, तो यकीनन फिर माशरे में भी बेहतरी आती है।
जी हाँ,
हमारे इन्फ्लुएंसर्स भी जो हैं वो भी बहुत सारी चीज़ें ऐसे कर रहे होते हैं। अच्छा, एक और भी हमारा यहाँ पे वो है कि हम लोग कल्चर भी बना रहे होते हैं ना, साथ साथ टेक्नोलॉजी जितनी एडवांस हो गई है, जितने हमारे पास प्लेटफॉर्म हो गए हैं, तो हम जब लोगों को देखते हैं और फैशन सेंस भी जो है अमूमन जो ख़वातीन हैं और मर्द हजरात भी वो यही देख रहे होते हैं कि किस तरह के जो ट्रेंड्स हैं वो चल रहे हैं, या उनके फेवरेट इन्फ्लुएंसर ने क्या पहना है, उसको कौन सा पीआर पैकेज आया, उस किस तरह की ड्रेसेस थी, वो सारी चीज़ें।
हम्म, बिल्कुल।
और फिर वेडिंग भी अगर हम देखें तो हमारे टिकटॉकर्स जो हैं या जो हमारे और इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनकी बड़ी ग्रैंड किस्म की शादी हो रही होती है, बड़ी प्रमोशंस हो रही होती हैं, उस पर क्या कहेंगे आप?
एक
क्योंकि ये एक चीज़ वो हो गई है कि हमारे सोसाइटी में तो गरीब लोग भी बहुत ज़्यादा हैं।
एक मैम छोटी सी बात बल्कि ऐड कर दूं, अब पहले ना इंटरनेट को कहा जाता था this is this is a network of information, अब ये बन गया नेटवर्क ऑफ वैल्यू।
हम्म
वैल्यू का मतलब है, जैसे भी आपने एक लफ्ज बोला जिसकी वजह से मुझे पूरी बात याद आई, पीआर पैकेजेस।
हम्म
हमारे यहाँ मसला यह है हम सिर्फ पैसों को अर्निंग समझते हैं। सपोज करें अगर आपको एक पीआर पैकेज आता है, लड़कों के लिए एक प्ले स्टेशन फाइव, पी एस फाइव आ जाता है और फीमेल्स के लिए कोई मेकअप का सामान आ जाता है, तो असल में तो वो पैसे, अब वो आपने उस पर उस पर रिव्यू भी देना और उसको अपने पास भी रखना है, तो इसका मतलब आपके उतने पैसे बच रहे हैं ना, वो लाखों रुपए की चीज आपको मिल गई है, तो ये भी आपकी अर्निंग है असल में, यही नहीं सोच रहा।
हम्म अपने पास भी रखना है, बिल्कुल। असल में तो यही अर्निंग है लड़कियों की, तो मेकअप हो जाए, ड्रेसेस हो जाए, अच्छी अच्छी वॉचेस हो जाए, वो सारी चीजें।
<laughs> ठीक है, हाँ जी, तो बेसिक तो बेसिकली कहने का मकसद ये है कि ये भी आपकी अर्निंग। अब मजे की बात है, वो लोग आपको आपका ओरा देख के दे रहे होते हैं चीज कि जी ये बंदा हमारी चीज को रिप्रेजेंट कैसे करेगा, किसी जगह लेके जाएगा तो क्या इसको इसकी रिप्रेजेंटेशन कितनी ज्यादा होगी।
हम्म रिप्रेजेंट कैसे करेगा।
तो मेरा पर्सनल ख्याल जी
फिर देखिए ना, जैसे आपने रिप्रेजेंटेशन की बात कर दी है, तो रिप्रेजेंटेशन भी कितनी मैटर कर रही होती है ना आपके कंटेंट में, कि आप चीज़ों को किस तरह से दिखा रहे हैं, आपकी उसमें ड्रेसेस कैसी हैं, आपका फैशन सेंस कैसा है।
हम्म जी
अगर लड़कियां कर रही हैं तो वो यही चीज़ लड़कियां ज़्यादा देख रही होती है कि अच्छा वेडिंग में इसने क्या पहना, किस तरह से स्टाइलिंग की, और अगर कैजुअली जा रही हैं, ऑफिस वेयर है या फ्रेंड्स के साथ गेट टुगेदर है तो किस तरह से है।
हाँ।
अहमद मंजूर साहब, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का।
या जज़ाकल्लाह।
नाज़रीन, आप Social Media platforms को यूज़ करते हुए अर्निंग भी कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आपको पीआर पैकेजेस आते हैं तो उसमें भी आपको बहुत सारा फ़ायदा होने वाला है। इसलिए अगर आप अच्छा कंटेंट बनाएंगे आपकी व्यूअरशिप भी अच्छी होगी। कोशिश करें कि अपना कंटेंट जो है उसके थ्रू लोगों को कोई ना कोई मैसेज, कोई ना कोई अवेयरनेस देते जाएं। आज के इस सेगमेंट से इतना ही। यहाँ वक्त है मुख्तसर से वक्फे का, वक्फे के बाद हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा।